नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का question of the day वाले सेशन में। मेरा नाम है शुभम, आपका reasoning मेंटोर। आज करेंगे एक कोडेड इनइक्वालिटी का क्वेश्चन और एक मिसिंग कैरेक्टर का क्वेश्चन, ठीक है ना। तो बने रहिएगा पूरे सेशन में। <clears throat> मेरे बारे में कुछ भी जानना है तो आप यहां से जान सकते हैं। पहला सवाल आपके सामने ये रखा गया है। हमारे सामने एक कोडेड इनइक्वालिटी का क्वेश्चन है। इसको आप वीडियो पॉज करके खुद से एक बार सॉल्व करने की कोशिश करो, जैसे भी कर सकते हो, जितना भी कर सकते हो, आंसर निकालने की कोशिश करना। अब हम इसको एक बार सॉल्व करते हैं, ठीक है। देखो भाई, हमने यहां पे एक कुछ बॉक्स बनाया और बॉक्स में कुछ लेटर्स लिखे, कुछ सिंबल्स लिखे, कुछ ऐसा डिनोट किया है किसी सिंबल को किसी साइन से। इसका क्या मतलब है? ये जो बॉक्स होता है ये कंप्लीट हम इसको बोलते हैं बॉक्स या ब्लैक मैजिक बॉक्स, ऐसा कुछ करके जो भी आपने नाम दिया हुआ है। हमने तो कोई नाम नहीं दिया, ये बच्चों ने ही नाम दिया इसका ब्लैक मैजिक बॉक्स करके, मतलब ना मैजिकल बॉक्स या ऐसा कुछ करके। इसको जरा ध्यान से समझते हैं क्या है। आपने सिंपल सा एक बॉक्स क्रिएट करना है, ठीक है। देखो नॉर्मल इनइक्वालिटी तो हो जाती है और मैं इस क्वेश्चन को ऐसे समझा रहा हूं ये मानते हुए कि आपको नॉर्मल इनइक्वालिटी, जो बेसिक इनइक्वालिटी होती है, उसका कॉन्सेप्ट पता है, ठीक है। आपने एक बॉक्स बना लेना है। आपके पास साइंस कौन कौन से होते हैं? Greater, greater equal, smaller, smaller equal और इक्वल। ये पांच साइन होते हैं ना। तो जो सेम फैमिली के साइन है उनको एक तरफ लिख दो। जो सेम फैमिली के साइन है, फैमिली मतलब कि एक जैसे दिखने वाले, उनको एक तरफ लिख दो और इक्वल्स को बीच में डाल दो। शर्त यह है कि अगर यहां ग्रेटर लिखा है और यहां ग्रेटर इक्वल लिखा है तो इसके ऑपोजिट में स्मॉलर ही आना चाहिए, स्मॉलर इक्वल नहीं आना चाहिए। मतलब ये जिस स्टेज का साइन है, कौन सा स्टेज है ये? ये ग्रेटर का स्टेज है, तो यहां पे स्मॉलर आएगा, ना कि स्मॉलर इक्वल। ये ग्रेटर इक्वल है तो यहां पे स्मॉलर इक्वल आएगा और यहां पे बीच में इक्वल डाल दिया। वही हमने किया है, greater, greater equal, smaller, smaller equal और बीच में इक्वल, इतना कर लिया। ये बॉक्स तो आपने बना लिया। अब हर एक साइन का, ग्रेटर का अलग मतलब है, ग्रेटर इक्वल का अलग, ये हर एक साइन का यहां पे कुछ मतलब दिया गया है, दिया गया है ना। हम अगले क्वेश्चन पे आ गए ना, ठीक है। तो यहां पे हर एक साइन का अपना एक मतलब दिया गया, वो यहां पे आप फटाफट से लिख लीजिए। लिख लिया, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन सॉल्व करने कैसे करना है बड़े ध्यान से समझना, बहुत ही आसान तरीका है, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, बहुत चुटकियों में हो जाएगा ये सवाल। देखना, आपने सीधे कंक्लूजन पे आना है और कंक्लूजन पे किस चीज पर ध्यान देना है, पी और यू, आपको पी से यू तक का एक रिलेशन क्रिएट करना है, है ना। तो पी से हम यू तक जब पहुंचेंगे तभी तो बता पाएंगे कि पी और यू में क्या रिलेशन है, ठीक है। तो पी से यू जाने के लिए आपको यहां पे देखना पड़ेगा क्या रास्ता है, रूट क्या है, ठीक है ना। रूट बनाना है, रूट क्या है ये पता करना पड़ेगा। तो पी से हमें कहां तक जाना है, यू तक जाना है। कैसे रास्ता बनाए जरा देखो ध्यान से। पी से हम कहां जा सकते हैं, हम पी से क्यू तक जा सकते हैं। ये क्यू और ये क्यू सेम है तो क्यू से हम टी तक जा सकते हैं। ये टी और ये टी सेम है तो हम टी से यू तक पहुंच जाएंगे। तो हमने क्या रास्ता अपनाया, पी से क्यू का, क्यू से एस का, एस से टी का, टी से यू का, ये रास्ता अपनाया। बोलो हाँ, ठीक है ना। अब इनके बीच में हमें कुछ साइन मिले, कुछ सिंबल मिले, मिले ना। तो अब आपको कुछ भी लिखना नहीं है, सिर्फ रास्ता बनाना है, आंखों का ही एक खेल है। पी से क्यू का रास्ता बनाया, आपको मिला एंड। एंड यहां पे आपने देखा, एंड का क्या मतलब है, ये मतलब है, बस मतलब देख लो, कुछ करना नहीं। क्यू से आप एस गए, डॉलर मिला, डॉलर का मतलब ये है। एक ट्रिक बता रहा हूं, जैसे ही दोनों फैमिलीज मिल जाएं, चाहे वो ऐसे मिले, चाहे वो ऐसे मिले, या ऐसे मिले, या ऐसे, मतलब ऑपोजिट फैमिलीज जैसी ही मिल जाएं, रिलेशन नहीं बनेगा, बात खत्म। ठीक है। जैसे ही आपको दो अलग-अलग फैमिलीज के साइन मिले, रिलेशन नहीं बनेगा, बात खत्म। ठीक है, तो इसमें रिलेशन नहीं बनेगा। अब आर से टी जाना है, आर से टी। अब यहां पे थोड़ा सा एक हल्का सा ट्विस्ट है, वो देख लेना। आर यहां पे है, टी यहां पे। कैसे जाओगे भाई? आर से क्यू जाओगे, क्यू से टी जाओगे, ये टी और ये टी सेम है तो यहां तक भी पहुंच सकते हैं, बात खत्म। अच्छा जी, reasoning लेफ्ट टू राइट चलती है, ठीक है ना। हम हमेशा लेफ्ट एंड और राइट एंड, तो लेफ्ट टू राइट चलती है। और मैथ्स, ये तो reasoning चलती है, मैथ्स हमेशा राइट टू लेफ्ट चलती है। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand ऐसे चलती है, तो राइट टू लेफ्ट चलती है। और reasoning हमेशा लेफ्ट टू राइट चलती है। तो अब यहां पे हम आर से क्यू गए और फिर क्यू से टी गए, हाँ या ना? तो जब क्यू से टी जा रहे हैं तब तो लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं, सही है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन क्यू से आर जा रहे हैं तो हम ये राइट टू लेफ्ट आ रहे हैं, दाएं से बाएं की तरफ आ रहे हैं ना, तो ये उल्टा रास्ता अपनाया हमने, बोलो ये उल्टा रास्ता अपनाया। और जब हमने उल्टा रास्ता अपनाया तो हमें कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। कौन से चेंजेस? साइन को उल्टा कर देना होगा, बस साइन को उल्टा कर देना होगा, बस और कुछ नहीं करना है। क्या करना है ध्यान से देखो, आर से क्यू गए, उल्टा गए ना, राइट टू लेफ्ट गए, तो हैशटैग मिला। हैशटैग का उल्टा क्या होगा? हैशटैग का उल्टा होगा उसके जस्ट सामने वाला साइन। इसीलिए मैंने बोला था कि ग्रेटर के सामने स्मॉलर ही आना चाहिए। तो।
स्मॉलर का उल्टा क्या होता है? ग्रेटर होता है ना, तो वही इसके सामने वाला साइन। तो अभी अगर हम Q से R के बीच साइन पूछें तो Q से R के बीच साइन है हैशटैग, ध्यान से देखना, हैशटैग हैशटैग, तो ये साइन है। अगर हम R से Q जाएंगे तो हमें R ग्रेटर Q मिलेगा, लेकिन अगर हम Q से R जाएंगे तो हमें स्मॉलर मिलेगा। तो अगर हम ऐसे देख लेंगे तो, तो गड़बड़ हो जाएगा, इसीलिए हमने क्या करा, उल्टा कर दिया। ग्रेटर का साइन चाहिए ना हमें, क्योंकि हम R से Q जा रहे हैं, हम R से Q जा रहे हैं, इसको डिकोड तो कर नहीं रहे, हमने यहां पे लिख दिया है आपके लिए, लेकिन डिकोड वैसे तो नहीं कर रहे ना, डिकोड वैसे नहीं करना है हमें, हमें सिर्फ मन में इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आर से क्यू गए, उल्टा गए, उल्टा गए, मतलब कि जो भी साइन मिलेगा हमें, हैशटैग मिला, हैशटैग का उल्टा कर दो डॉलर। अभी तक हमारे पास में ये आया। क्यू से एस जाना है तो क्यू से एस हमें डॉलर मिला, फिर से हमें एक डॉलर मिल गया, ठीक है। एस से टी हमें परसेंटेज मिला, एस से टी हमें परसेंटेज मिल गया। टी तक पहुंच गए, आर से टी तक पहुंच गए। अब हमें प्रायोरिटी वाला खेल खेलना है। इन दोनों में ग्रेटर और ग्रेटर इक्वल में प्रायोरिटी किसकी बड़ी है? ग्रेटर की बड़ी है, मतलब कि आंसर में डॉलर आना चाहिए। क्या आंसर में डॉलर पूछा गया है? बिल्कुल पूछा गया, तो ये सही सही है ना। पहला वाला गलत था, दूसरा वाला सही है। समझ में आ गई? अगर नहीं आया तो अगला क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, मतलब अगला वाला कंक्लूजन समझ में आ जाएगा, उसको एक बार देखते हैं। यू से क्यू, यू से क्यू देखो जरा, यू कहां है? यहां पे है। क्यू कहां है? यहां पे भी है, यहां पे भी है। कैसे जा सकते हैं यू से क्यू? देखो, यू से हमें टी जाना है और टी से हमें क्यू जाना है। तो आप देखो यू से क्यू, सॉरी यू से टी उल्टा आए और टी से क्यू उल्टा आए, तो सारे साइंस उल्टे हो जाएंगे। एंड का मतलब क्या है? एंड का मतलब परसेंटेज हो गया, ठीक है भाई। टी से परसेंटेज, टी से परसेंटेज मिला ना, टी से परसेंटेज मिला पहले, तो परसेंटेज का उल्टा एंड आ गया, दोनों फैमिलीज मिल गई, मतलब ये भी नहीं बनेगा। आंसर क्या हो जाएगा इसका? Only second conclusion is true, answer second. सही है, थोड़ा सा लेंदी है, बस आपको कुछ नहीं करना है, सिंबल्स चेक करने हैं। अगर सेम फैमिली के सिंबल्स मिले तो प्रायोरिटी चेक कर लो, अगर डिफरेंट फैमिलीज के सिंबल मिले तो रिलेशन नहीं बनेगा। अगर लेफ्ट टू राइट जा रहे हो तो कोई चेंज नहीं करना है, लेकिन अगर राइट टू लेफ्ट आ रहे हो तो सिंबल को जस्ट ऑपोजिट कर देना है। यही कुछ चीजें हैं जो आपने ध्यान में रखनी है। अगला इसका जो सवाल है, इसको आप खुद को खुद से सॉल्व करिए। इसके बाद अभी आएगा मिसिंग कैरेक्टर वाला, वो भी बता दे रहा हूं, लेकिन ये वाला क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व करिए, उसी फॉर्मेट पे है, मैंने बॉक्स भी बना के दे दिया आपको। आप इसको खुद से सॉल्व करना और कमेंट करके बताना क्या आंसर आएगा।
ठीक है ना? कमेंट करके बताना जरूर, मैं वहां पे आपको बता दूंगा कि सही है कि गलत है। चलो, ये एक आपके सामने क्वेश्चन है, बॉक्स बना हुआ है, बॉक्स में कुछ नंबर्स लिखे हुए हैं, ये क्वेश्चन मार्क है। इस क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या आएगा ये आपसे पूछा गया है। इस टाइप का क्वेश्चन आपको एसएससी के एग्जाम्स में देखने को बहुत मिलता है। अब इस क्वेश्चन को आप खुद से एक बार सॉल्व करो, आंसर बताओ। हम एक बार देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करें। हमेशा याद रखना, जब भी क्वेश्चन मार्क मिले तो उसकी पोजीशन को देखो, वो पोजीशन क्या है। अब या तो या तो दो, दो चीजें हो सकती, या तो इसमें इस तरीके का मूवमेंट चल रहा होगा कि इस दो नंबर से कुछ हमें ये मिल रहा होगा, इस दो नंबर से हमें कुछ ये मिल रहा होगा, तो हमें इन दो नंबर्स का ख्याल करके ये निकालना होगा। या तो इस तरीके का मूवमेंट चल रहा होगा, या फिर या फिर क्या हो रहा होगा, या फिर ऐसा हो रहा होगा कि इन दोनों नंबर्स के मदद से हम ये नंबर निकाल पाएंगे, इन दोनों नंबर्स की मदद से हम ये नंबर निकाल पाएंगे, और फिर इन दोनों नंबर्स की मदद से हमें ये नंबर निकालना होगा। ठीक है, तो ये दोनों पैटर्न्स में से कोई भी पैटर्न लग सकता है। आपको क्या करना पड़ता है, थोड़ा सा इसको चेक करना पड़ता है, क्रॉस वेरीफाई करना पड़ता है, प्लस प्रैक्टिस जितनी करोगे उतना ही जल्दी या आसानी से आप इन सारे लॉजिक्स को आइडेंटिफाई कर पाओगे। यहां पे क्या लग रहा है जरा ध्यान से देखो, इन दोनों की अगर हम मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिलेगा, पांच मिलेगा मल्टीप्लाई। इन दोनों की अगर हम मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिलेगा, छह मिलेगा। और इन दोनों फिर ऐड कर दें अगर इन दोनों को तो हमें ग्यारह मिल जाएगा। इन दोनों की मल्टीप्लाई करो चौबीस मिलेगा, इन दोनों की मल्टीप्लाई कराओ छह मिलेगा, चौबीस प्लस छह यहां पे आ जाएगा। तो इन दोनों की मल्टीप्लाई पंद्रह हो जाएगी और इन दोनों की मल्टीप्लाई बारह हो जाएगी। पंद्रह प्लस बारह हमें आंसर मिल जाएगा क्या, सत्ताईस। ऑप्शन नंबर टू इसका सही जवाब होगा। सही है, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं यार क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे। टेलीग्राम से मेरे साथ एक बार कनेक्ट जरूर हो जाना। टेलीग्राम चैनल का नाम है Shubham Garg reasoning. इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना है। ये हमारा एक प्लस बैच चल रहा है, ये एक प्लस बैच चल रहा है जो कि एट्थ ऑफ जून से स्टार्ट हुआ था। ठीक है, एट्थ ऑफ जून से हमारा स्टार्ट हुआ ये बैच। बारह बजे इसकी टाइमिंग है दोपहर की। एमसीक्यू ऑफ reasoning, पूरा का पूरा बैच जो है वो एमसीक्यू बेस्ड है, मतलब सिर्फ और सिर्फ इसमें मैं क्वेश्चंस कराऊंगा with poll and explanation. Prelims and mains दोनों को ही कवर करा जाएगा। ठीक है, और इसमें जो टॉपिक्स हैं वो क्या-क्या कवर होंगे, alphanumeric series, blood relation, coding decoding, direction sense, data sufficiency, inequality, machine input output, syllogism, order rank. ये सभी के सभी टॉपिक्स आपके इस पूरे के पूरे बैच में कवर होने वाले हैं। अगर इस बैच को परचेज नहीं किया है तो भाई GARG कोड आप लगा के परचेज कर सकते हो। ठीक है ना। अगर मैं प्राइस की बात करूं तो आपको ये प्राइस चार्ट हालांकि अपडेटेड नहीं दिख रहा होगा, आप वेबसाइट पे जाओगे तो आपको अपडेटेड मिल जाएगा या फिर एप्लीकेशन पे। चौबीस महीने का प्राइस, चौबीस महीने का Subscription मैं उन लोगों को सजेस्ट करूंगा जो अंडर ग्रेजुएट है। अगर आप ग्रेजुएट या फिर पोस्ट ग्रेजुएट हो तो बारह महीने का Subscription परचेज कर सकते हो। कोड आप इस्तेमाल कर लेना GARG, जी ए आर जी। चाहे प्लस Subscription लो या फिर आइकॉनिक, कोड आप GARG ही इस्तेमाल करिएगा, आपको इंस्टेंटली टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। अभी एक ऑफर चल रहा है, बारह महीने पे दो महीने का एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा और 24 महीने पे 4 महीने का एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा। ये तो गई पेड क्लासेस। ये है हमारी फ्री क्लासेस। क्वांट्स का सुबह डेली 8:30 बजे मॉक चल रहा है और reasoning का डेली 10 बजे मॉक चल रहा है। कितने क्वेश्चंस का मॉक चल रहा है? 40 क्वेश्चंस का मॉक चल रहा है, ठीक है ना। मतलब कि reasoning में भी, क्वांट्स में भी 40 क्वेश्चंस और reasoning में भी 40 क्वेश्चंस। इन शॉर्ट आरआरबी के बेस, मतलब आरआर की, आरआरबी के बेस पर हम अभी मॉक ले रहे हैं, आरआरबी पैटर्न पर, ठीक है। चलो जी, तो थैंक यू सो मच, मिलेंगे अब अगले सेशन में। सेशन को लाइक और शेयर जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करके बताना सेशन कैसा लगा। Do like and share the session, sharing is very important. ख्याल रखिएगा, लेट्स क्रैक इट।